दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी और shikhardhawan को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पंजाब से हार के बाद आग बबूला हुए चेन्नई के कप्तान Ruturaj Gaikwad, फिर Dhoni के लिए कहा कुछ ऐसा सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। जी हां, पंजाब और चेन्नई के बीच खेले गए रोमांचक मैच में पंजाब की टीम को जीत मिल गई है, जिसके बाद अब चेन्नई की टीम के कप्तान Ruturaj Gaikwad रो पड़े हैं। इस बीच उन्होंने हार के बाद महेंद्र सिंह धोनी को जिम्मेदार बताते हुए एक ऐसा बयान दिया जिसको सुनकर आपका भी दिल दहल उठेगा। तो आखिरकार चेन्नई की हार के बाद कप्तान Ruturaj Gaikwad ने क्या कहा, ये तो हम आपको बताएंगे ही, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, महेंद्र सिंह धोनी, shikhardhawan और Ruturaj Gaikwad में कौन खतरनाक बल्लेबाज और कप्तान है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, चेन्नई और पंजाब के बीच चेन्नई के घरेलू मैदान पर रोमांचक मैच खेला गया, जहां पर इस मैच में पंजाब की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और बल्लेबाजी के लिए चेन्नई की टीम को आमंत्रित किया, जहां पर चेन्नई की टीम 20 ओवर के अंदर मात्र एक सौ बासठ रन 7 विकेट के नुकसान पर बना पाई। इस बीच चेन्नई की टीम की तरफ से कप्तान Ruturaj Gaikwad ने 62 रनों का योगदान दिया, तो वहीं महेंद्र सिंह धोनी 11 गेंदों पर एक चौके और एक छक्के की मदद से 14 रन बनाकर रन आउट हुए। हालांकि इसका पीछा करने के लिए आई पंजाब की टीम को पहला झटका 19 रनों के स्कोर पर लगता है, लेकिन पंजाब की टीम इस मैच को आसानी से रोमांचक अंदाज में अपने नाम करती दिखाई दी, जिसके बाद चेन्नई के कप्तान Ruturaj Gaikwad का बयान सामने आया, जिसमें चेन्नई की टीम के कप्तान Ruturaj Gaikwad ने बयान देते हुए कहा कि चेन्नई की टीम को इस मैच के अंदर मिली हार के बाद मैं काफी ज्यादा निराश हूं। मुझे मालूम है कि इस मैच के अंदर चेन्नई की टीम को जीत दर्ज करने की काफी ज्यादा जरूरत थी, लेकिन जिस तरीके से चेन्नई की टीम के खिलाड़ियों ने इस मैच के अंदर खराब प्रदर्शन किया, वो बताता है कि चेन्नई की टीम को अब अपने प्रदर्शन पर काफी ज्यादा सुधार करने की आवश्यकता है। हालांकि इस मैच में चेन्नई की टीम ने जिस तरीके से प्रदर्शन किया, हमें उससे काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन की उम्मीद थी। इस मैच के अंदर हमारी टीम की तरफ से कोई भी बल्लेबाज अच्छी बल्लेबाजी करता हुआ दिखाई नहीं दिया। इस मैच के अंदर मुझे उम्मीद थी कि MS Dhoni काफी ज्यादा अच्छी बल्लेबाजी करने के साथ हमारी टीम को मजबूती दिलाने का काम करेंगे, लेकिन वो भी आज हमारी टीम के लिए कुछ खास कमाल नहीं कर पाए और हमारी टीम इस मैच को बुरी तरीके से हार गई। इसके अलावा उन्होंने कहा कि चेन्नई की टीम की तरफ से MS Dhoni सबसे महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं, लेकिन वो बल्लेबाजी करने के लिए अंतिम 2 ओवर में आए और जब अंतिम के 2 ओवर बचे तो MS Dhoni का काम सिर्फ तूफानी बल्लेबाजी करना था। हालांकि उन्होंने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया, लेकिन हम बार-बार अब महेंद्र सिंह धोनी से अनुरोध कर रहे हैं कि वो ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए आए, क्योंकि वो जिस तरीके से बल्लेबाजी कर रहे हैं उसके चलते गेंदबाजों को काफी ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और ऐसे में अगर MS Dhoni ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए आते तो हमारी टीम को चौके की बौछार देखने को मिलती और हमारी टीम बड़ा स्कोर बनाने में कामयाब हो जाती। इतना ही नहीं, आज MS Dhoni की शानदार कप्तानी भी देखने को नहीं मिली, जिसके चलते हमारी टीम को हार का सामना करना पड़ा। और ऐसे में मेरे अनुसार तो हार के असली जिम्मेदार MS Dhoni ही रहे हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में चेन्नई की टीम की हार का मुख्य कारण क्या था? कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।